आज हम आपको mathematics का कुछ important question बताएंगे और उन important question को कैसे आसान ट्रिक से solve करेंगे इसके भी बीज़े में हम आप सबी के पास जबज़स तरीके से चर्चा करेंगे तो चलिए start करते हैं आपको तरीका जो होए बहुत सरा तरीका है लेकिन जो सबसे आसान तरीका है वही तरीका हम यहां पर आप सब के पास परदसित करेंगे ताकि आपको जो किसी भी परकार कर कोई दिक्गत ना हो और सभी में ट्रीक फ्लो करें तो चलिए बिना दरीक कि वह स्टार्ट करते हैं जैसे कि बनाने के लिए जो जैरल मेथड है हम यहां पर जैरल मेथड से अपलाई करते हैं तो चलिए यहां पर जैरल मेथड अपलाई करते हैं तो सबसे पहले यहां पर आपको जैसी कि हम बनाते हैं सेम Sam OSI type 욕 कर सकते या तो आप दूसरा तरीके से यहां पर apply कर सकते जिसे कि यहां पर क्या है यह question इसको हम दो से सबसे चोटी संख्या दो से हम यहां पर विभक्त करने वाले तो यह किदने हो जाएंगे 12 यह हो जाएंगे इसका आधा 15 यह हो जाएंगे 28 और यह हो जाएंगे 35 किलिए रहे दोस्तों फिर से यहां से हम लोग क्या करेंगे 2 से इसको multiply करेंगे यानि 2 से divide यह हो जाएंगे 6 यह हो जाएंगे 15 यह हो जाएंगे 14 और यह हो जाएंगे 35 अब यहाँ पर फिर से हम यहाँ पर लेंगे, यहाँ पर कितने से लेंगे, यहाँ पर हम लेंगे, डिरेक्टली हम क्या करते हैं, इसको तीन से ले सकता है, या दो से भी आपका जा सकता है, तो तीन से लेते हैं, तो तीन से लेते हैं, तो तीन से लेते हैं, तो तीन से लेते ह है पांच से इसको हम डाइक लेते हैं पांच से लेते हैं दो हो जाएगा फिर पांच पांच हो जाएगा फिर चोदर लिख देंगे फिर साथ पचे 35 हो जाएंगे फिर हमें क्या करने होंगे फिर से हमें दो से लेने होंगे तो एक हो जाएंगे फिर एक हो जाएंगे फिर साथ हो जाएंगे अब इसे हम किसे लेने हैं साथ से लेंगे एक हो जाएंगे एक हो जाएंगे देन एक देन एक हो जाएंगे तो इस प्रकार से इसका पूरा का पूरा हमें LCM पता चल गिया तो हमें क्या करने हुगे इन सारे संख्याओं को एक साथ multiply कर देने जब इन सारे संख्याओं को एक साथ multiply जब करेंगे तब यह जो है टोटल निकल के आएगा यानि कि कर सकते हैं कि LCM बराबर LCM बराबर हमारा आएगा आठ सो चालिस यानि कि 840 यानि कि कह सकते हैं कि हमारा जो आप्सन से आप्सन चार बिलकुल भी सही है आए कुछ और question देखते हैं जो कि आप सभी के examination में अक्सर पूछे ही जाते हैं तो next question आपके screen पर आ चुके हैं जिसे कि देख पार लिखेगें दो सेंख्याओं का लसा B79 है और उनका मासा सत्ताय से यदि पहली सेंख्या 189 हो तो दूसी सेंख्या क्या है दोस्तों एक formula होता है formula हमारा यह कहता है ध्यान से दिखेगा formula यह कहता है LCM into HCF बराबर होता है first number into second number इसी formula पर हम इसका मान को place कर देंगे कैसे place करेंगे देखिएगा यहाँ पर ध्यान से यह लसा दिया गया लसा का value सबसे पहले 279 में देखिएगे मासा का कितना दियाएगा 37 दियाएगा 27 सथाश प्ले में व कर देंगे व राबर फाली सेंग या first से नंबर मैं फॉर्स नंबर क्या होगा आगा 189 अब इसमें से क्या करते हैं इसमें से इसको काड़ते हैं अगर हमें हमें 37 से अगर हम काड़ साथ बार में तो 189 आ जाएगा अभि इसको हम इसके से काड़ देंगे तो काड़ 97 यानि कि 297 इसका सही अंसर होगा अता हम कर सकते हैं कि इसका सही अंसर है 297 यानि कि options number 2 तो दोस्तों यह सब ट्रिक्स से आप जरूर बनाईएगा आपको बहुत ही आसान mathematics लगने लगेंगे आई कुछ और question दिखाते हैं जो कि आप सभी के examination में पूछे जाते हैं यहां पर आप देख पा रहें यहां पर जो fraction में दिया गया और इसका loss और मौसर दोनों पुछा जा रहा तो loss और मौसर निकालने के लिए दो शुत्र होते हैं उस सुत्र को हम लिख देते हैं यहां पर कि किस परकार से निकालते हैं अगर हमें fraction वाले याद रहेखेगे यह सुत्र जहाँ पर लगेगा तो वहाँ पर fraction होगा उसी पर ही लगेगा. यानि कि यहाँ पर क्या करना है? इन सभी का उपर को LCM ले लेना है. यानि कि यहाँ पर याद रहेखे LCM लेना है किसका? दो का, तीन का और चार का LCM लेना है. और जो S-C-A-P लेना है, S-C-A-P लेना होगा 3, 4 और 5 का S-C-A-P लेना है तो इन सभी का जब हम L-C-A-P निकालने के लिए जाएंगे तो कितने आजाएंगे? 12 वा आजाएंगे, क्योंकि यहाँ पर देखें, यह दो जो है इससे कट रहे हैं तो इसको हम हटा देंगे, और इन दोनों आपस में नहीं कट रहे हैं तो यह ठ्रीक का नियम है, इन दोनों को आपस में क्या करते हैं? गुना कर देते हैं, अब यहाँ पर S-C-A-P लेते हैं उसके बाद नीची वाले का हम L-C-A-P लेंगे, L-C-A-P 3, 4 और 5 का हम L-C-A-P लेंगे तो उपर वाले का L-C-A-P अगर हम लेते हैं, सभी का L-C-A-P लेते हैं तो एक ऐसी संख्या है, जो कि सभी संख्या को काड़ दे यानि उपर वाले के L-C-A-P कितना आ जाएगा, एक, अब यह दो है, तीनों को हम क्या करेंगे आपस में पकड़ कर मल्टिप्लाइ कर देंगे, यानि कि यहाँ पर 5 चों के 20, 20 ते कितने हो जाएंगे, 60 हो जाएंगे यानि L-C-A-P बराबर हमारा बारो निकला और S-C-A-P बराबर एक बटा 60 निकला इस पर कार साम कर सकते हैं, इसका सही अंसर होगा बारो और 160, बारो और 160 यानि options नंबर 1 इसका जो है सही जवाब है है ना दोस्तों काफी आसान ट्रिक से हम आप सभी को बता रहें, आई कुछ और कोशन देखते हैं जो कि आप सभी के एकजाम नसल में अक्सर पूछे जाते हैं इस टाइप का कॉश्चन ध्यान से यहाँ पर देखें, इसमें अगर पॉइंट विंट सब हटा दें, तो सभी का संख्या 42, 42, 42, 42 बन जाए इसमें एक ट्रिक है बस इस ट्रिक को यहाँ पर फुनो करने और आपका कॉश्चन आसान लगने लगेगा यदि सभी संख्या के अंग को जो है समान है, माल लेते हैं, सभी संख्याओं का अंग क्या है समान है, तो समान अगर रहेगा, तो सबसे जो बीगेस्ट भेलू होगा, यानि कि जो बीग नंबर होगा, बीगेस्ट भेलू होगा, बीग होगा आपका ऐलसियम, बीग क्या कि पहले जो होगा और आपका स्थाइब कहलाएगा सबसे सबसे बड़ी संख्या क्या है हमें यहां बराबर हमें क्या है आपको बताएं बड़िग नमबर यहां पे 42 सबसे ज्यादा बीक नमबर है हमारा बियाली और small लेना SCF बराबर SCF हमें सबसे छोटी तो सबसे छोटी क्या है यह देखे 42 पैसा और यह 45 पैसा से भी कम है यानि यही संक्या हमारा सबसे छोटी संक्या हो जाएगी अता हम कह सकते हैं कि इसका सही एंसर क्या होगा यही आपका सही ओप्संस हो जाएगा इस परकार से आप याद रिखेगा बिगेस्ट जो होता है वह LCM कहला आता और smallest जो होता वह SCF कहला आता लेकिन इसमें कंडिसन ने कि सभी संक्या इकवल होना चाहिए एक ही संक्या होना चाहिए चली अगला कोस्टन के रवड़ते नेक्स्ट कोस्टन आप किसके पर आ चुके यहां पर 1.08 0.36 और 0.9 का SCF ग्याद करना है तो इस प्रकार से को SCF कैसी ग्याद करेंगे आई इन सभी का कोस्टन क सभी का इकवल होना चाहिए तो यहां पर देखें पॉइnट के बाद दो अंखे पॉइंट जो खी यहां पर बन जाएगा 306 और यहां पर बन जाएगा 90 ओम इस प्रकार से хam क्या कि हटा देगा अब हटाने वह ही आपका उत्तर तो यहां देखने में सबसे बड़ा जो भेलू है वह कौन सा लग रहा है तो सबसे बड़ा भेलू हमारा यह लग रहा है तो यहां पर क्या करेंगे इन सभी संख्या को क्या करेंगे अठारों से हम इसको भाग देंगे तो यह तीनों संख्या क्या हो सकते हैं से बराबर यहां पर दोंग के बाद फिर से पॉइंट आप डाल दीजिए जीरो पॉइंट वान इट यही आपका सिंपल सा एंसर हो जाएगा यानि कि यह एंसर बिल्कुल भी सही है तो ओप्सन को देखकर आप असानी से स्ट्रिक से सोट आउट कर सकते तो दोस्तों आज का वीडियो का सेक्षन एही पर आपको यह हमारा जो वीडियो है वो कैसे लगे नीचे कमेंट लिग कर जरू बताईएगा और आने वाले वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं कोई नए और इंट्रेस्टेट फ्रेश ट्रिक के साथ आज करें लिए पर आने वीडियो है वीडियो को अे जरिंट वीडियो खाद हैं